क्या देखा था हमने लास्ट लेक्चर में, याद है आप लोगों को कि जो हमने लास्ट लेक्चर पढ़ा था उसमें क्या देखा था? हमने scanf को सीखा था कि scanf क्या होता है, और उसके साथ साथ हमने ये आ, कुछ प्रोग्राम्स भी किए थे, आपको याद होंगे, जैसे कि आ, हम लोगों ने प्रोग्राम किया था एडिशन ऑफ टू नंबर्स का एक प्रोग्राम था, एरिया ऑफ सर्कल वाला प्रोग्राम था, शायद रेक्टेंगल का भी हमने समझा ही था, मैंने आपको बताया था रेक्टेंगल का भी एक प्रोग्राम है, एक वो भी प्रोग्राम हमने देखा था। और उसके अलावा क्या देखा था आप लोगों ने घर पे उसको ट्राई किया था वो प्रोग्राम? अभी हमें बात करना है functions के बारे में। functions क्या होते हैं, यहाँ मैं लिख देता हूँ, हमारा जो टॉपिक है वो है functions. functions को हमें समझना है कि functions क्या होते हैं। मैं आपको बता देता हूँ functions के बारे में। देखो, सबसे पहले किसी भी वर्ड के आगे अगर आप दो ब्रैकेट्स देखते हो ना तो उसे फंक्शन कंसीडर किया करो। किसी भी वर्ड के आगे अगर मैंने कोई वर्ड, जैसे हमेशा अपना प्रोग्राम मेन से शुरू होता है, मैंने आपको बता दिया कि कोई भी प्रोग्राम जब आप बनाना शुरू करोगे C Langauge में तो मेन दो ब्रैकेट्स लगाओ, करली ब्रैकेट से मेन को स्टार्ट करो, करली ब्रैकेट से मेन को क्लोज करो। ये मेन के अंदर का कोड है और कंपाइलर बस इसी कोड को चलाने वाला है। मतलब कंपाइलर को सिखाया गया है जाओ मेन के अंदर की लाइन को चलाओ, तो मेन के अंदर की लाइन को चलाओ ये उसे पहले से बता दिया गया है, कुछ तो लिखा होगा, इसीलिए वो आके यहाँ की लाइन्स चलाता है। अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ, जैसे ये भी एक फंक्शन ही बना रहा हूँ, आप देख लो मेन के आगे दो ब्रैकेट्स लगे हुए हैं, मैं एक फंक्शन ही बना रहा हूँ, आप खुद ही देख सकते हो। लेकिन आप अपने प्रोग्राम में जनरली गेट सी एच भी लिखते हो, मैंने ये अपने प्रोग्राम में लिखा था, इसका कुछ ना कुछ तो वर्किंग है। अब इसका जो भी वर्किंग होगा इस फंक्शन का, this is the get C H function, मतलब कहीं ना कहीं इसके बारे में बताया गया होगा, गेट सी एच के बारे में किसी ने बताया होगा, लिखा होगा गेट सी एच और उसके बारे में बताना शुरू किया होगा और इसके अंदर बताया होगा कहीं ना कहीं। वैसे ही बहुत सारे functions के बारे में पहले से बताया हुआ है। printf है जैसे, जैसे scanf है, गेट सी एच है, आगे malloc, calloc, S T R, C P Y, ऐसे कई functions हैं जिसके बारे में पहले से बताया हुआ है। इसीलिए हमें इनके बारे में बताने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी इसके बारे में पहले से बताया हुआ है ये क्या करता है, हमें तो पता है बस। और हमें एक और इस चीज़ को समझना है।
कि हम फंक्शन बना सकते हैं क्या, क्योंकि अगर आपने गेट सी एच वर्ड की जगह अमित लिख दिया होता और सेमी कोलन लगा दिया होता तो कंपाइलर जब मेन में आता है तो उसे पहली लाइन यही मिलती, तो वो एरर दे देता, बोल देता जिन्होंने C Langauge बनाई है उसने अमित के बारे में बताया ही नहीं है। अगर बताया होता तो ये सही होता, नहीं बताया है, वो नीचे जाएगा ही नहीं। ये देखने के लिए दूसरा तो सही है कि नहीं, वहीं रुक गया वो, वो नीचे नहीं जाने वाला। तो आपको इस पे ध्यान देना है, पहली बात। अब अमित के बारे में उन्होंने नहीं बताया, लेकिन उन्होंने ये कहा कि आप किसी भी फंक्शन को बना सकते हो और उसको जब मर्जी तब यूज कर सकते हो। तो फंक्शन एक मशीन की तरह है, मैंने मशीन बना दी है, जब बटन दबाऊंगा मशीन चलेगी, जब बटन दबाऊंगा मशीन चलेगी। मतलब जब फंक्शन कॉल करूंगा फंक्शन कॉल हो चलेगा, फिर फंक्शन कॉल करूंगा फंक्शन चलेगा। मतलब कंपाइलर यहाँ आएगा, इसको पढ़ेगा, ऊपर जाएगा, इसको चलाएगा और अपनी जगह पे आएगा, फिर इसको पढ़ेगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर चलाएगा, अपनी जगह पे आएगा, फिर पढ़ेगा, फिर ऊपर जाएगा, चलाएगा, अपनी जगह पे आएगा। ऐसा करता है कंपाइलर। जब उसे कहा जाएगा जाओ तभी जाएगा। मतलब आप अगर अपने अच्छा फंक्शन बना ही देता हूँ ना, सबसे अच्छा एक फंक्शन क्यों ना बना देते हैं, उसका नाम अमित रख देता हूँ। जैसे आपने मेन फंक्शन बनाया है वैसे एक अमित भी बना दो। चलो बना देता हूँ, मेन के जैसा ही एक फंक्शन बना रहा हूँ अमित, लेकिन अमित को कॉल करने की जरूरत नहीं, मेन को कॉल करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मेन को ऑलरेडी कंप्यूटर को सिखाया गया कि तुम कॉल कर लेना जाके। जैसे अमित में मैं लिख देता हूँ printf हेलो अमित। कुछ लोगों का सवाल आ रहा है कि रिजल्ट कब आएगा स्मार्ट वॉच वाला। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था तो उसका आएगा कल तक, हम आज और भी व्यूज़ मिल जाएंगे और भी लोग देख रहे हैं, तो कल हम उसको फाइनलाइज करेंगे कि कौन-कौन विनर होगा। कुछ लोगों के पर्सनल भी मैसेज आए थे कि आज तक मैंने कोई कॉन्टेस्ट नहीं जीता है, तो ऐसा नहीं, वो रैंडमली सेलेक्ट करेंगे सर, कोई भी जो भी हो जाएगा, तो वो कोई भी हो सकता है। क्वेश्चन भी मैंने पूछा था, आपको बताया था कि मैंने तीन लेक्चर्स जो लिए हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन ही पूछूंगा, और वही पूछा था कि फोर बाइट का एक ब्लॉक होता है उसमें कितना बड़ा डेटा रखा जा सकता है, यही सवाल मैंने किया था। दूसरी चीज़, ये जितने भी लेक्चर्स मेरे हो रहे हैं, अभी आज मेरा चौथा लेक्चर है, मैंने ऑलरेडी कल एक टीम को अपने काम दे दिया है। हर एक लेक्चर एक घंटे का होता है, तो उसे बहुत लोग नहीं देखते बड़ा होने की वजह से। फिर भी मेरे एक घंटे का जो फर्स्ट लेक्चर है उसको ग्यारह हजार के आसपास व्यूज़ हैं, मतलब देख रहे हैं लोग उस लेक्चर को। तो अभी मैं क्या करने, मैंने उनको बोल दिया कि पांच पार्ट कर दो उसके, स्टार्टिंग का पार्ट कट कर दो जहाँ मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ, लास्ट में जहाँ रुक चुका हूँ वो कट कर दो, प्रॉपर जहाँ मैं शांत हूँ, कोई आ गया उससे बात कर रहा हूँ, वो सब कट करके एकदम सिर्फ प्रॉपर कंटेंट बनाओ। तो हर एक वीडियो के पांच पार्ट होंगे। अगर मैं टोटल बीस लेक्चर लेता हूँ तो सौ वीडियो होंगे और उसकी एक प्लेलिस्ट होगी, वहाँ से आप सीख सकते हो। मैंने बोल दिया उनको आप शुरू कर दो काम, आज से करेंगे वो, परसों या कल से फिर वो अपलोड होना शुरू होगा, परसों के बाद से ही। तो वो छोटे छोटे वीडियोस होंगे, एक प्लेलिस्ट होगी, नई C programming 2023 वाली प्लेलिस्ट, एक पुरानी है 2018-19 वाली जो बहुत पुरानी है, पुराने अ, समय में जो चीज़ें थी मैंने वैसे पढ़ाया था, अभी बदल गया है तो वो भी है। और अभी ये न्यू वाली जो बनेगी वो काफ़ी अच्छी बनेगी, जो आपका फ़ायदा होगा उससे। अब जनरली क्या होता है कि जो 2019 में मैं वीडियोस डाल रहा था उसमें ना मैं टाइटल नहीं देता था अच्छे से, डिस्क्रिप्शन नहीं देता था, कुछ भी नहीं। क्या होता है जब कोई भी टॉपिक सर्च करता है ना तो उसे मिलेगा कैसे जब मैं टाइटल ही बराबर नहीं दे रहा हूँ। Introduction to C part one, फिर पार्ट टू इंट्रोडक्शन, मैं उसमें बता क्या रहा हूँ ऐसा कुछ मैं लिखता नहीं था, तो इसकी वजह से जिसको चैनल मिल गया वो देख लेता था, बाकी सर्च रिजल्ट में कभी नहीं आता था। तो अभी उसके ऊपर थोड़ा काम किया जा रहा है। आ, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है अमित नाम का एक फंक्शन है, आप देख सकते हो। अगर मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूं अगर, और यहाँ लिख देता हूं हेलो फ्रेंड्स, क्या लगता है इस पूरे प्रोग्राम को रन करने पे क्या प्रिंट होगा आपके हिसाब से? अगर आप बोलते हो सिर्फ हेलो फ्रेंड्स तो सही जवाब है, लेकिन अगर आप ये बोलते हो हेलो अमित और हेलो फ्रेंड्स तो गलत है। कंपाइलर को सिखाया गया है जाओ मेन के अंदर और उसके अंदर क्या लिखा है उसको चलाओ, प्रोग्राम खत्म। आप सौ फंक्शन बना दोगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। जैसे अमित बना है, अजय बना दिया और अमर बना दिया, कोई भी फंक्शन, फन वन बना दिया, फन टू बना दिया, कितने भी बनाओ कोई नहीं चलेगा। सिर्फ कौन चलने वाला है, मेन, मेन का ही कोड चलने वाला है। अगर मेन के अंदर आप यहाँ लिख दिए होते, जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ अमित नाम के फंक्शन को चलाया जाए, अब जाके कंपाइलर हेलो फ्रेंड्स के बाद इसको पढ़ेगा और ऊपर जाके हेलो अमित चलाएगा और अपनी जगह पे आएगा। ऐसा ये चीज होगी, मतलब जब कॉल किया जाएगा तब चलेगा। लेट हो गए तुम लोग बहुत ज्यादा, पूरी क्लास में कहीं जगह नहीं है। बैठो यहाँ पे ही बैठो, ऑनलाइन चालू कर लो। एक दो बैठ सकते हैं लेकिन वो बहुत कम जगह।
तो हेलो फ्रेंड्स यहाँ पे इस तरीके से देखो दिखाई दे रहा है। अब इसके बाद देखो मैं क्या करता हूँ अभी। आपको प्रोग्राम ही दिखाता हूँ ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो जाए मैं क्या बताना चाहता हूँ। तो देखो अभी। सबसे पहले फ़ाइल पे जाओ, न्यू पे जाओ, एम्प्टी फ़ाइल पे जाओ, फ़ाइल पे जाओ, फिर से सेव फ़ाइल एज पे जाओ और मैं इसको सेव कर रहा हूँ मेरे उसी फोल्डर में, वहीं पे सारे प्रोग्राम्स रखूँगा। और कहाँ गया, यही है शायद, हाँ। और इसका नाम रख देता हूँ functions डॉट C. अब मैं यहाँ प्रोग्राम लिखता हूँ। मेन से प्रोग्राम शुरू होगा। मैंने बोला मेन वर्ड लिखा करो, दो ब्रैकेट्स लगाया करो और लास्ट में गेट सी एच लगाया करो। इसका क्या मतलब है, ऑलरेडी मैंने पिछले लेक्चर्स में बताया हुआ है। अब मैं यहाँ पे अगर लिख दूं सिर्फ अमित और इस प्रोग्राम को रन करूं तो एक एरर आएगी और एरर ये आएगी कि जैसे रुको मैं रन करता हूं, आपको दिखाता हूं। अनडिफाइंड अमित, अमित को डिफाइन नहीं किया गया है, मतलब अमित के बारे में बताया नहीं गया है, ये एरर आएगी। अब जिन्होंने C Langauge बनाई उन्होंने नहीं बताया, दिखा देता हूं, एरर नीचे दिखती है। ये देखो, ये जो स्क्रीन दिखाई दे रही है ना, अगर आप इससे ये चली गई और आपको नहीं पता चल रहा वापिस कैसे आएगी, तो F2 दबाया करो, F2 वापिस आ जाती है। पढ़ सकते हो एरर क्या है, अनडिफाइंड रेफरेंस टू अमित लिखा हुआ है। F2 से वापस चली भी जाएगी। अगर नहीं जम रहा आपको F2 दबाने से, तो यहाँ पे व्यू का ऑप्शन होता है, पर्सपेक्टिव्स, और यहाँ पे चेक मार्क कर लो, हटा दो या कर लो, अपने आप आ जाएगा। इसमें से दोनों में से कहीं भी अपने आप वो स्क्रीन आ जाएगी। दूसरा तरीका, अब तो चलो अमित के बारे में बताओ ना फिर। अमित का मतलब होता है आप एक यूजर हो और आप डिफाइन करने जा रहे हो अमित के बारे में। अमित का मतलब है printf, है जगह है पीछे नहीं है, देख लो पीछे लास्ट में कहीं है तो हो जाओ कहीं एडजस्ट। वो पीछे की बेंचेस तुम लोगों ने थोड़ी दबा दी है, लेकिन उधर जमेगा नहीं ना बैठने को शायद, कि जमेगा? हाँ, उसको मैं आगे कर लेता हूँ कल, आज शाम को। इधर कहीं एडजस्ट हो जाओ, यहाँ पे, हाँ ठीक। printf, उसके बाद मैंने देखो यहाँ पे लिखा हुआ है हेलो अमित, बस। अभी मैं इसे रन करता हूँ। जैसे ही इसको रन करूंगा, ये देखो बिल्ड एंड रन, तुरंत हेलो अमित चलेगा। मैं फंक्शन के अंदर बहुत सारी लाइन लिख सकता था, मतलब पीस ऑफ कोड लिख सकते हो इसमें। Function is a piece of code ऐसा बोलते भी हैं, function is a piece of code, जिसमें बहुत सारी, यहाँ लिख सकता हूँ बाय, यहाँ लिख सकता हूँ हाय, कुछ भी लिख सकते हो आप।
एक बार और रन करते हैं अमित को। मतलब आप एक यूजर हो और आपने डिफाइन किया है एक फंक्शन को, इसीलिए इसे यूजर डिफाइंड फंक्शन कहा जाता है। functions के दो टाइप्स होते हैं, एक प्री डिफाइंड फंक्शन जो पहले से डिफाइंड है, आपने नहीं किए प्री डिफाइंड, और जो आप कर रहे हो वो है यूजर डिफाइंड। अब यूजर के भी दो है, अभी बात करूंगा उनके बारे में, लेकिन functions के दो type. Function is a piece of code आपके सामने है, लेकिन फंक्शन को कितनी बार कॉल कर सकते हो? जितनी बार मन करे उतनी बार, दो बार, तीन बार, चार बार। ये देखो hello Amit bye, hi, hello Amit bye, फिर हाय, और ये इस तरीके से प्रिंट हो रहा है। जितनी बार कॉल करोगे, फंक्शन को कॉल करने पे वो चलता है, अगर मैं कॉल ना करूं तो कुछ नहीं प्रिंट होगा। क्यों? फंक्शन को कहाँ आपने कॉल किया? मेन के अंदर के ही कोड को कंपाइलर चलाता है। एक हजार लाइन का प्रोग्राम लिख दो लेकिन मेन को खाली रखो, कुछ प्रिंट नहीं होने वाला। आपको ये प्रोसेस को समझना है, प्रोसेस कैसे चल रही है, बस ये है फंक्शन। आपको याद है मैंने लास्ट लेक्चर में एक प्रोग्राम बताया था, एडिशन ऑफ टू नंबर्स का प्रोग्राम, मैंने अपने पिछले थर्ड लेक्चर में बताया था। एक बार वही प्रोग्राम यहाँ लिखता हूँ, मुझे याद है प्रोग्राम, इसके लिए मैं डायरेक्ट लिख लेता हूँ। इस फंक्शन का नाम अमित की जगह ऐड कर देता हूँ, थोड़ा अच्छा लगेगा पढ़ने में। printf, और यहाँ लिख देता हूँ एंटर टू नंबर्स, और ये इस तरीके से scanf, और उसके बाद यहाँ लिख देता हूँ परसेंट डी परसेंट डी। एक गलती और बताता हूँ आपसे क्या होती है जब आप प्रोग्राम करते हो तो, आप जब scanf लिखते हो ना, बीच में यहाँ पे स्पेस यहाँ दे देते हो, ये गलत है। आप क्या सोचते हो चलो बीच में दे दिया ना तो एक स्पेस यहाँ पे भी दे देंगे, गलत है, यहाँ मत दिया करो, नहीं तो वो और नंबर एंटर करवाता है लेकिन रखवा नहीं पाता कहीं और प्रोग्राम बंद हो जाता है, आपको ही नहीं समझता क्या हुआ। इसीलिए scanf के परसेंट डी में ना स्पेस ही मत दिया करो, सबसे अच्छा। कितने नंबर एंटर करवाने हैं? दो, तो दो बार परसेंट डी लिखो। उसके बाद क्या करना है, एक को ए में रखना है, एक को बी में रखना है, बस। इसके लिए मैंने ए और बी नाम की मेमोरी अच्छा किया पहले ही बना ली, बाद में बनाते तो नहीं चलता। अब क्या करूं, एक सी नाम के मेमोरी में ए और बी की एडिशन रखवा लूंगा जो भी आएगी, और उसके बाद प्रिंट करवा देता हूं किसको, सी को प्रिंट करा देता हूं, एडिशन इज भी लिख देता हूं और लिख देता हूं परसेंट डी। इस परसेंट डी की जगह क्या दिखना चाहिए, हमें कॉमा करके बताना पड़ता है जो भी सी में है। हो गया खत्म। इसको रन कराता हूं, क्या प्रिंट होगा अगर इसको रन करूं तो? कुछ नहीं होगा। मैंने अभी बताया मेन के अंदर अगर कुछ लिखा नहीं तो कुछ प्रिंट नहीं होने वाला। ऐड नाम के फंक्शन को कॉल करो। कितना अच्छा, अगर आपसे कोई ये बोलता है कि आ, ये देखो हो गया, आपसे कोई ये बोल रहा है एडिशन दस बार करनी है, आप ना छह लाइन का प्रोग्राम जो एडिशन का है वो दस बार लिखोगे, छह लाइन फिर छह लाइन फिर छह लाइन, मतलब साठ लाइन लिखते बैठोगे।
लेकिन अगर आपने एक फंक्शन बना लिया छह लाइन का, तो बस कॉल करना है दस बार, दस और छह, सोलह लाइन में काम हो गया। मतलब अपने को ये जो फंक्शन होते हैं ना, वो रीयूजेबिलिटी के काम आते हैं। मतलब आप अपने कोड को रीयूज कर सकते हो, बार बार यूज कर सकते हो। तो रीयूजेबिलिटी का एक फायदा होता है फंक्शन का, यही सबसे बड़ा बेनिफिट है। फंक्शन इसीलिए बेस्ट है कि आप कोड को रीयूज कर सकते हो। आपसे कोई भी पूछे तो आप बता सकते हो उसके एडवांटेज क्या है। रीयूज। क्या फंक्शन हर जगह होते हैं? जावा में होते हैं, पाइथन में होते हैं, हर जगह होते हैं। ऐसा कहीं नहीं मिलेगा जहां programming language जहां फंक्शन ही ना हो, हर जगह। और ये आपको हर जगह यूज करना भी पड़ेगा, इसलिए आपको आना चाहिए। तो ये एडिशन का प्रोग्राम हो चुका है। मुझे अब ये बताना है कि आप functions में क्या-क्या और कर सकते हो। प्रोग्राम तो ऐसे भी बन सकता है, मुझे ये बताना है प्रोग्राम और कैसे-कैसे बन सकता है, ताकि आपको और functions के बारे में आइडिया है वो देखो। ये भी सही है, गलत नहीं है, लेकिन अगर सामने वाला ये चाहता है कि आपका फंक्शन सिर्फ एडिशन करके दे, एंटर भी यहां नहीं करवाना, एंटर यहां नहीं करवाना, हटा दो फिर यहां से। आपका फंक्शन सिर्फ एडिशन करके दे, देखो एडिशन करे और उसको प्रिंट करे। एंटर कहां करवाना है? यही करवाना है। रुको, एक मेमोरी बनाया एक्स, एक वाई, एक्स में रख दिया टू, वाई में रख दिया सिक्स या सेवन, ये लिखा, देख लो आपके सामने है। अब क्या करूं? अब जब मैं ऐड फंक्शन कॉल करूंगा ना, और तो इस ब्रैकेट में ना टू और सेवन को पास कर सकता था, या फिर एक्स और वाई को ही कर दो ना। इसको बोलते हैं पैरामीटर पासिंग, भेजो ऊपर, क्योंकि याद रखना जो मेमोरी जिस करली ब्रैकेट में बनती है उसको उस करली ब्रैकेट के अलावा बाहर का कोई एक्सेस नहीं कर सकता। तो अब ये एक्स कौन से करली ब्रैकेट में बनी है देख लो, आठ नंबर से चौदह नंबर के लाइन के बीच में ही उसको एक्सेस किया जा सकता है, जहां बनेगी वहां चलेगी। ये इस घर का मेंबर है, ये घर की तरह मेन फंक्शन एक घर है, ऊपर वाला ऐड फंक्शन दूसरा घर है। इस घर के अंदर कोई मेमोरी बनाओगे तो वो इसी घर में यूज की जा सकती है, बाहर नहीं। एक्स को वहां एक्सेस नहीं किया। मेमोरी का नाम ए बी रख दोगे तो भी चलेगा, ऊपर वाले घर की मेमोरी ए बी अलग है, ये अलग है। एक ही प्रोग्राम में दो ए नहीं हो सकते एक फंक्शन के अंदर। अगर आपने कोई मेमोरी यहां बनाई होती तो ये सबके काम आती, क्योंकि ये घर से बाहर है, कोई भी इसको यूज कर सकता है। इस वेरिएबल को मैं ग्लोबल वेरिएबल बोलूंगा, जो किसी भी फंक्शन के अंदर नहीं है इसलिए, और जो फंक्शन के अंदर है उसको मैं लोकल वेरिएबल बोलूंगा। एक वर्ड है लोकल वेरिएबल, इसको अभी मैं यूज नहीं करने वाला, बस बता रहा था आपको। तो चलो, एक्स में क्या है? टू है, वाई में क्या है? सेवन है। तो जानते हो एक्स टू और सेवन कहाँ जा रहा है? यहां पे।
तो यहाँ पे भी तो कोई मेमोरी होनी चाहिए जो टू और सेवन को रिसीव करा सके। अब आप बोलोगे टू और सेवन को रिसीव कराने के लिए मेमोरी बना दो ना, फिर बना देता हूँ। टू किसमें आ गया? ए में, और सेवन किसमें चला गया? मतलब y का कंटेंट किसमें चला गया? बी में। तो आप जब फंक्शन को कॉल कर रहे हो तो दो आर्ग्यूमेंट्स अगर पास कर रहे हो तो रिसीव करने के लिए दो वेरिएबल्स बनाने कंपलसरी है। नहीं बनाओगे तो रिसीव कौन करेगा? आपने यहाँ से ऐसा समझो फेंक दिया, ऐड फंक्शन को कॉल किया और एक्स और वाई को दे दिया, एक्स और वाई के अंदर का डेटा ही आखिर में जाता है। लेकिन यहाँ पे खिड़की पे तो कोई होना चाहिए जो उसे रिसीव करे, यहाँ कोई नहीं है तो फिर किसी को नहीं मिलने वाला, एरर आ जाएगी। दिखा दूं एरर? अभी रन करता हूँ और एरर देखो यहाँ पे आ रही, पढ़ के बता देता हूँ एरर क्या है। पहली बात तो ये बोल रहा है सी अनडिक्लेयर्ड, सी नाम की मेमोरी आपने नहीं बनाई है ऐसा बोल रहा है। हाँ बराबर है, ये तो बात की बात है। और ए और बी भी आपने नहीं बनाई है, हाँ ए और बी भी नहीं बनाया, सही है। पहले तो यही इसने एरर दे दिया, बाकी का तो बात की बात है। अगर ये सही होता तो फिर दूसरी, उसे यही एरर दिख रहा है, ऐड फंक्शन को कॉल कर रहा है, यहाँ पे ये एरर आ ही रही है। अभी रुको मैं यहाँ पे ये लिख देता हूँ, ए और बी बना दिया, सी भी बनाना पड़ेगा ना, रुको सी को अंदर बना देते हैं, चलेगा, अच्छा किया सी को अंदर बना लिया। अभी देखते हैं रन करके क्या होता है। एडिशन इज नाइन आ रहा है, सही है। टू चला गया होगा ए में, सेवन चला गया होगा बी में, उसके बाद टू प्लस सेवन नाइन हुआ जो सी में गया, अच्छा किया सी बना लिया। आप बोलोगे यहाँ क्यों नहीं बनाया आपने सी, फिर तीन आर्ग्यूमेंट पास करने पड़ते। फंक्शन जहां रिसीव हो रहा है वहां तीन अगर है तो तीन पास करने पड़ेंगे यहां से, नहीं मुझे दो ही करना है। फिर आप बोलोगे फिर अंदर ए और बी को क्यों नहीं बनाया, अरे जब यहाँ बना चुके हो तो अंदर क्यों बनाऊं मैं, दो दो बार कैसे बनाऊं। ये फंक्शन का ही हिस्सा है ये ए और बी, इसी फंक्शन। आप बोलोगे करली ब्रैकेट के अंदर वाले आप बोल रहे थे तो बाहर है, ये एक ही है, ये पूरा फंक्शन एक है। मैं करली ब्रैकेट बोल रहा था स्कोप उसका, लेकिन ये पूरा एक है। अब आप बोलते कि अगर मेमोरी का नाम इधर भी एक्स वाई लिखता तो चलता, क्यों नहीं चलता? इस फंक्शन के अंदर का एक्स वाई अलग होगा और वो वाला एक्स वाई अलग होगा। कौन सा? ये वाला। ये इस फंक्शन के अंदर बनाया गया एक्स वाई है और ये रिसीव करने वाला इस एक्स से इस एक्स में चला गया, चलता है ना। जनरली मैं सेम नहीं लिखता, आपको अलग लगने लगता है ये क्या चालू है, नहीं समझ में आ रहा है, इसीलिए मैं उसको जैसा है वैसे ही रहने देता हूँ।
बस। अब इसके बाद देखो, जब आप आर्ग्यूमेंट्स को पास करते हो, parameters को पास करते हो, मतलब क्या कर रहे हो, वैल्यूज को दे रहे हो ना ऊपर, मतलब आप फंक्शन को कॉल करते समय वैल्यू दे रहे हो। और इसीलिए इस ये जो पढ़ाया ना टॉपिक, इसको कॉल बाय वैल्यू बोलते हैं। किसी फंक्शन को कॉल किया गया वैल्यू की मदद से, या फिर दूसरा शब्द है पास बाय वैल्यू, दोनों में से कुछ भी बोलो चलेगा। तो functions के दो टाइप्स बताए, predefined जिसमें printf, scanf, get ch ऐसे कई functions आते हैं। दूसरा टाइप बता रहा हूं मैं यूजर डिफाइंड। यूजर डिफाइंड जो हम क्रिएट करते हैं उसको यूजर डिफाइंड बोलते हैं। उसके दो टाइप्स हैं, जिसमें से पहला है कॉल बाय वैल्यू या पास बाय वैल्यू, वही तो पढ़ाया अभी। दूसरा बचा है कॉल बाय रेफरेंस, उसके लिए मुझे एक पॉइंटर करके चैप्टर है, छोटा सा है, वो पढ़ाना पड़ेगा, टॉपिक ही है वो, वो पढ़ाऊंगा ना मैं अभी, ये पूरा थोड़ी हुआ है, अभी इसको ही पूरा करना है मुझे, अभी इसको पूरा करता हूँ। अब इसके बाद देखो यहाँ पे क्या करते हैं हम, इंट ए कॉमा बी हो गया, एक्स और वाई हो गया। एक नई चीज आपको सिखाता हूं। अभी मैंने बोला था सारे, यहाँ पे scanf तो यहाँ पे भी लिख सकते हो ना आप, तो कैसे, printf एंटर टू नंबर्स लिख के देखूं क्या, नहीं, printf एंटर टू नंबर्स, ये मैसेज पढ़ के यूजर दो नंबर एंटर करने की कोशिश करेगा, बराबर ना, और यूजर जो भी एंटर करेगा उसे एक्स वाई में रखवा दो। अच्छा किया, परसेंट डी के बीच में स्पेस मत दो, यहाँ चलता है, यहां नहीं चलता। कॉमा, पहला नंबर रखवा दो एक्स में, दूसरा नंबर रखवा दो कहाँ, वाई में। उसके बाद अब आपने एक्स और वाई को पास किया है, पैरामीटर पासिंग या फिर आर्ग्यूमेंट पासिंग इसे बोलते हैं। ये आपका ओरिजिनल डेटा है ना, एक्चुअल डेटा है ना, इसीलिए इसको एक्चुअल आर्ग्यूमेंट भी बोलते हैं। बट लिख देता हूँ, थोड़ा मैं टेक्निकल शब्द स्टार्टिंग में यूज नहीं करता, धीरे धीरे बता, बताता हूँ, लेकिन ठीक है लिख के दे रहा हूँ। एक्चुअल आर्ग्यूमेंट्स बोलते हैं जो आप ओरिजिनल आर्ग्यूमेंट पास कर रहे हो और आप इस फंक्शन को कॉल कर रहे हो। फंक्शन कॉलिंग लिख दो यहाँ, फंक्शन कॉलिंग, बस फंक्शन कॉल्ड भी लिख सकते हो। इसको क्या बोलते बोलते हैं पूरे इसको, पहले तो बोल देता हूँ एक्चुअल आर्ग्यूमेंट की जगह ये वाला जो रिसीव हो रहा है इसको फॉर्मल आर्ग्यूमेंट्स बोलते हैं। लिख देता हूँ यहाँ पे, आपको याद रहेगा। और इसके आगे लिख देता हूँ, ये क्या कर रहा हूँ, फंक्शन डेफिनेशन।
ये लो, फंक्शन को डिफाइन कर रहे हो, उसके बारे में बता रहे हो। डेफिनेशन का मतलब ही क्या होता है? किसी के बारे में बताना, बता ही तो रहे हो। सेमी कोलन कभी मत देना यहाँ पे, गलती से कोई कोई यहाँ सेमी कोलन दे देता है। आप फंक्शन को एंड कर रहे हो, एंड नहीं उसके बारे में बताना ही को बोला गया था, आप उसको एंड क्यों कर रहे हो? इसीलिए सेमी कोलन नहीं आएगा, इसको भी याद रखो बस। इस अब इसको रन करके देखता हूँ सच में सही है। आप मुझे ये बताओ, अगर इस प्रोग्राम को रन करूं तो सबसे पहले कितने नंबर की लाइन एग्जीक्यूट होगी? बोलो जल्दी, चलो। हाँ, नाइन नंबर, उसके बाद टेन नंबर, फिर इलेवन नंबर, फिर उस पर रुकेगा कंपाइलर। दिखा दूं रुकेगा कि नहीं? हाँ रुक चुका है। इस समय जो ब्लिंकिंग हो रही है ना, ये इलेवन नंबर। scanf रोक लेता, उसको नीचे नहीं जाने देता। कब तक? जब तक आप कीबोर्ड से नंबर एंटर नहीं कर देते तब तक। तो दबा दूं क्या? फिफ्टी दबा दिया, अभी भी नहीं जाने दे रहा क्योंकि आपने दो परसेंट ही लिखा है। पहला नंबर एक्स में चला गया है, दूसरा कहाँ रखना है? वाई में। तो दूसरा नंबर है फोर्टी, एंटर किया, फिर तुरंत फिफ्टी और फोर्टी पास हुआ, फंक्शन कॉल हुआ, ऊपर गए, फिफ्टी इसमें गया, फोर्टी इसमें गया, फिर नाइन्टी हुआ, उसका रिजल्ट इसमें आया और वो प्रिंट हो गया। फिर कंपाइलर यहाँ से यहाँ आया। अब ये जो रुका हुआ है वो गेट सी एच पे रुका हुआ है, देख लो। बस ये आपको समझना है। और एक और चीज है, एक तरीका तो ये हो गया, पिछला था डायरेक्ट पूरा प्रोग्राम लिख दो फंक्शन में, बात खत्म। दूसरा तरीका ये कि मेन फंक्शन में एंटर करवाओ और ये जो फंक्शन कॉल करोगे उधर सिर्फ एडिशन कराओ। और भी एक तरीका है कि प्रिंट यहां मत कराओ, हटाओ यहां से, चलो यहां प्रिंट मत कराओ, प्रिंट यहां कराओ। कर सकते हो क्या? चलेगा? चलेगा क्या? गलत जवाब। C नाम की मेमोरी को इस करली ब्रैकेट के बाहर कोई एक्सेस नहीं कर सकता। अभी बताया था, जो मेमोरी जिस करली ब्रैकेट में बनती है उसको बस उसी करली ब्रैकेट में एक्सेस किया जा सकता है। तो यहां कैसे करोगे फिर प्रिंट? अब नहीं कर सकते। इसीलिए फंक्शन के एंड में हम एक कीवर्ड लिखने वाले हैं, रिटर्न। भेज दिया जाए क्या? C को भेज दिया जाए। ये रिटर्न गिफ्ट की तरह है। मतलब कंपाइलर जब आया ऐड फंक्शन को चलाने के लिए, उसने ये लाइन चलाई, ऊपर गया, सारी लाइन चलाई, रिटर्न में उसे C मिला। C में जो भी रिजल्ट होगा पांच, दस, पंद्रह नंबर ही होगा, इंट टाइप का ही होगा, इंट टाइप की मेमोरी बनी तो इंट टाइप का होगा। तो ये रिटर्न गिफ्ट यहां से जाएगा कहां पे? जहां से आप आए थे। कंपाइलर तो यहां से आया था, इसको मिल जाएगा रिटर्न गिफ्ट फाइव, टेन, इलेवन कुछ भी। तो ये इंटरनली रिप्लेस हो जाएगा जो भी रिटर्न गिफ्ट मिलेगा उससे। मान लेते हैं फोर्टी फाइव मिला, C के अंदर फोर्टी फाइव था, रिटर्न हुआ, वो पूरा का पूरा रिप्लेस हो चुका है किससे? फोर्टी फाइव से। मान लेते हैं, लिख दूं क्या? रुको, ये पूरा का पूरा। अब यहाँ से जो रिटर्न हुआ C के अंदर मान लेते हैं 45 था और वो कहाँ चला गया होगा, इसके अंदर ना, तो ये 45 से रिप्लेस हो गया। लेकिन इसको कहीं रखना पड़ेगा ना, इसको रख दूं क्या पी में? तो पी नाम की मेमोरी जब बनाए नहीं हो तो रख कैसे रहे हो, तो बनाओ ना पहले। हाँ तो बनाता हूं ना, ये देखो यहाँ लिखता हूँ पी इक्वल टू, मैंने लिखा पी इक्वल टू, मुझे एक मेमोरी और बनानी पड़ रही है इस तरीके से, और लास्ट में प्रिंटिंग भी पी को ही करता हूँ। बस इसको सेव कराया। अब मैं वापस से रन करा के दिखाता हूँ, आप बोलोगे हाँ अभी समझ में आ रहा है। पहला नंबर है टेन, दूसरा नंबर है फोर्टीन, एडिशन is twenty four, देखो आ चुका है। जानते हो क्या हुआ, टेन गया होगा एक्स में, फोर्टीन गया होगा वाई में, यहाँ इक्वल टू के राइट साइड वाला पार्ट पहले चला इसलिए ऊपर चला गया। हमेशा इक्वल टू के राइट साइड वाला पार्ट पहले चलता है, बाद में लेफ्ट वाला चलता है। जब आप x इक्वल टू टेन लिखते हो ना तो पहले टेन को देखा जाता है और उसको x में डाला जाता है, मतलब इक्वल टू के राइट साइड वाला पार्ट पहले चलता है। बस इसी वजह से ये वाला पार्ट पहले चला, कंपाइलर ऊपर चला गया, ऊपर से सारी लाइन चला के आया और रिटर्न गिफ्ट उसे जो मिला वो उसने पी नाम के मेमोरी में डाल दिया, और लास्ट में एडिशन इज, और यहाँ पे जो भी पी में होगा वो प्रिंट हुआ। देखे? हाँ, लेकिन मुझे एक बात आपसे पूछनी है, रिटर्न आप कौन से टाइप का डेटा कर रहे थे? कौन से? इंट टाइप का कर रहे थे ना, इसीलिए फंक्शन को बनाते समय इंट लिखा करो। General syntax C, C plus plus, Java का ये है कि जब आप कोई फंक्शन बनाते हो तो पहले ये बताओ कि वो फंक्शन क्या रिजल्ट जनरेट करने वाला है, क्या रिटर्न करने वाला है। तो देख लो ना, C कौन से टाइप का डेटा रिटर्न करने वाला है, इंट, इसीलिए पहले ही बोल दो। लेकिन अगर मैंने, आप बोलोगे कि अगर हमने 7.8 किया होता तो क्या यहाँ फ्लोट लिखते? हाँ, अगर मैं यहाँ पे कैरेक्टर एंटर कर, रिटर्न कराता जैसे कोई एच, तो क्या कैर लिखना पड़ता? हाँ, लेकिन जब मैं कुछ रिटर्न नहीं करा रहा था तो क्या लिखना पड़ता? वॉइड लिखना पड़ता। वॉइड का मतलब ही होता है किसी भी टाइप का ना होना, मतलब वॉइड। इसीलिए याद रखो जब आप फंक्शन बनाओगे और रिटर्न वर्ड नहीं रहा फंक्शन में कहीं, तो ऊपर छोटा सा वॉइड लिख दिया करो, किसी भी टाइप का ना होना। पाइथन ने वॉइड शब्द की जगह नन वर्ड लाया हुआ है, एन ओ एन ई, लेकिन C, C plus plus, Java में वॉइड है। किसी भी टाइप का ना होना मतलब वॉइड। अच्छा है ना? तो जनरली, लेकिन आप बोलोगे मैंने लिखा नहीं था तो भी चल रहा था। हाँ, चलता है C programming में बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जहां आपको छूट मिल जाएगी। आप चाहो तो इंट टाइप के ब्लॉक में फ्लोट टाइप का डेटा भी रख सकते हो। 57.1 रखोगे ना इंट टाइप में तो 57 ही रहेगा, 0.1 डिलीट हो जाएगा, डेटा लॉस होगा, आपका ही नुकसान है इसमें। लेकिन जावा डालने भी नहीं देता, रखने भी नहीं देता। बड़ा डेटा छोटे ब्लॉक में कैसे रख रहे हो, डेटा लॉस हो जाएगा। बहुत स्ट्रिक्टली टाइप्ड लैंग्वेज है जावा, स्ट्रिक्ट है वो, इसीलिए वहां पे ये चीज है। यहाँ पे तो जरूरत नहीं, नहीं भी लिखता हूं तो। लेकिन एक चीज है, अगर मैंने यहाँ अभी इंट लिखा हुआ था और आपको याद है रिटर्न, जैसे मान लेते हैं यही वाला फंक्शन होता 100 लाइन का, तो मैं पहली लाइन जब देखता, अच्छा ये फंक्शन इंट टाइप का डेटा रिटर्न करने वाला है और इंट टाइप के दो आर्ग्यूमेंट्स भी लेता है और इसका नाम ऐड है, मैं पहली लाइन में समझ जाता, मुझे और लाइंस देखने की जरूरत ही नहीं थी। क्या देने वाला है वो पहले ही पता चल रहा था, मतलब इंट टाइप का डेटा, कंटेंट क्या देगा वो नहीं पता, उसका टाइप क्या है वो पता है। तो हमेशा जब एक सिंटैक्स देखो, अगर आप देखो कि किताबों में लिखा होता है, इसको रिटर्न टाइप बोलते हैं ना, तो किताबों में लिखा होता है कि फंक्शन का, अ, सिंटैक्स है return type, function name, space function name, brackets में, अ, actual arguments, sorry formal arguments, N तक कितने भी हो सकते हैं, और अंदर लिखा होता है स्टेटमेंट 1 टू एन ना। अब यही तो है, आप बताओ क्या फर्क है इसमें। रिटर्न टाइप हाँ इंट, फंक्शन नेम हाँ ऐड, फॉर्मल आर्ग्यूमेंट्स हाँ कितने भी हो सकते हैं, और स्टेटमेंट्स हाँ है। ये है रिटर्न, ये इसका सिंटैक्स, इसको सिंटैक्स बोलते हैं। और जो मैंने किया वो एग्जाम्पल है। सिंटैक्स और एग्जाम्पल फर्क है। ऐप पे जाना, CoDing SeeKho, वहां से डाउनलोड कर लेना नोट्स C programming के, CoDing SeeKho ऐप के ऊपर जाने के बाद स्टडी मटेरियल में से वहां डाउनलोड करोगे। अगर आपने स्टार्टिंग में जब ऐप डाउनलोड किया तो वहां पे आता अलो करने को एक्सेस फाइल्स, क्यों? क्योंकि आप जब डाउनलोड करो तो आपके, अ, फाइल में स्टोर हो जाए, इसलिए वो इमेज वगैरह कुछ आपसे नहीं मांगने वाला, सिर्फ स्टोरेज का मांगेगा। अगर आपने वो नो कर दिया तो फाइल डाउनलोड नहीं होती और बाद में फिर मुझे मैसेज करते हैं सर मेरी डाउनलोड नहीं हो रही है। डाउनलोड कैसे होगी जब आप अलो नहीं करोगे तो वो डाउनलोड होके फोल्डर में जाएगी ना आपके, आपके आप, अ, मेमोरी को एक्सेस ही करने नहीं दे रहे हो, डाउनलोड कैसे होगी वो? डाउनलोड करना है तो वो होना चाहिए और डाउनलोड हो जाए वो नोट्स आराम से आप पढ़ सकते हो। सारे प्रोग्राम्स है C Langauge के वहां पे ऑलरेडी मैंने डाल के रखे हुए हैं प्रोग्राम C Langauge के, C plus plus के, डी एस के, आप वहां से देख सकते हो। ठीक है, हाँ इसको लिखो चलो फटाफट।
हाँ, लेकिन आप बोलोगे मेन के पहले वॉइड लिख दो ना फिर, क्योंकि मेन फंक्शन रिटर्न नहीं कर रहा है क्या कहीं पे वो आ, कुछ नहीं, रिटर्न वर्ड है इस पूरे फंक्शन के अंदर? देखो रिटर्न शब्द दिखा दो मुझे, नहीं है ना? तो फिर मेन के पहले भी वॉइड लिखने की आदत डाल लो। लेकिन इंटरनेट के जो प्रोग्राम्स होते हैं, सुनो, इंटरनेट के जो प्रोग्राम्स होते हैं वहां पे लास्ट में लिखा होता है return zero, zero int type का है, इसीलिए यहां देखोगे तो लिखा होता है इंट। देखा है कभी आपने? इंट मेन लिखा होता है। लेकिन मैं वैसे नहीं करता, मैं रिटर्न कुछ लिखता, रिटर्न जीरो मतलब खत्म, ऐसा उसका मतलब है, इसीलिए वो लोग इंट मेन लिखते हैं। मुझे नहीं लिखना रिटर्न जीरो, इसलिए मैं वॉइड मेन लिखूंगा। गलत थोड़ी है मेरा। हो गया। कोई सवाल है तो पूछ सकते हो, ऑनलाइन वालों को भी कुछ पूछना है तो पूछ सकते हो, कोई सवाल है तो। नोट्स ऑलरेडी मैंने ऐप के ऊपर डाला हुआ है।
मैंने आपको ये बोला भी है कि अगर आपने यहाँ इंट नहीं लिखा तो भी चल रहा था, दिखा दिया मैंने। यहाँ मेन के पहले वॉइड नहीं लिखा था तो भी चल रहा था। जनरली वार्निंग जनरेट होती है। अगर आपने यहाँ पे देखो वॉइड अभी रन करता हूँ, दिखाता हूँ कि क्या वार्निंग आती है। रुको, कुछ वार्निंग आती है क्या? बिल्ड करता हूँ, बिल्ड करने के बाद F2 दबा के आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे वार्निंग जो आ रही है वो printf इसके लिए आ रही है, हेडर फाइल के लिए जो मैंने नहीं डाली हुई है, इसके लिए आ रही है। और ये नहीं लिखा तो भी चल जाएगा, वार्निंग बोल रहा है implicit declaration of built in function scanf जो है, note S T D I O dot H provide a declaration of scanf। मतलब आप जो printf लिख रहे हो ना, आप जो scanf लिख रहे हो ना, इसके बारे में S T D I O dot H नाम की एक फाइल है, उसके बारे में उसके अंदर बताया हुआ है। और जो गेट सी एच है ना, आपने लिखा है ना गेट सी एच भी, इसके बारे में कोनियो डॉट एच नाम के फाइल के अंदर बताया। लेकिन रूल है कि हेडर फाइल नहीं लिखा तो भी चलता है C Langauge में, इसीलिए नहीं लिख रहा हूं मैं, नहीं तो मुझे कंपलसरी लिखना पड़ता, नहीं तो एरर आ गई होती। printf scanf को बताया गया S T D I O dot H नाम की फाइल में। मैं आपको आगे फाइल्स भी दिखा दूंगा। मेरा एक लेक्चर इस बार संडे को भी लेने वाला हूं, अपना लेक्चर संडे को भी होगा, अभी कल तो होगा, परसों भी होगा, संडे को भी होगा, थर्सडे फ्राइडे सैटरडे नहीं होगा, संडे को होगा। तो संडे के दिन मुझे वही पूरा ये कवर करना है, मैक्रोज, जिसमें हैश वगैरह इंक्लूड ये सब का क्या मतलब है, S T D I O dot H क्या होता है, सब डीप में डिटेल में वो मैं पढ़ाऊंगा। और संडे का क्लास हमारा लेट ही होगा, ग्यारह बजे होगा, ठीक है। उसके बाद देखो यहां तक हो गया है, यहां तक चीजें समझ में आई है, अभी और आगे चलता हूं मैं। अब एक और चीज बताता हूं, functions को चार तरीके से आप बोल सकते हो कि डिफाइन कर सकते हो, four ways to define function, जिसमें से पहला है, आप इसमें बोल सकते हो, जैसे कि मैं बोलता हूं कि आ, ये वैल्यू ले रहा है। अच्छा, पहला फंक्शन जो मैंने सबसे पहले बताया था वो कौन सा था कि जिसमें वैल्यू पास भी नहीं हो रही थी और वैल्यू रिटर्न भी नहीं हो रही थी। दो चीजें सबसे पहले मैं रिटर्न्स नथिंग मैं बोल सकता हूं, वहां से रिटर्न्स भी नहीं हो रहा है। और दूसरा एक यहां से जब हम पास करते थे तो बोलते थे, क्या था एक शब्द और मैंने बताया था उस दिन, ठीक है अभी मैं बोल देता हूं।
नो वैल्यूज पासिंग, और इसमें बोल देता हूँ नो वैल्यूज रिटर्निंग। ऐसे अभी लिख रहा हूँ, अभी मैं आपको बताता हूँ। रिटर्न्स नथिंग ऐसे मैं बोल सकता हूँ, रिटर्न्स नथिंग बोल सकता हूँ। उसके बाद देखो, जब आप फंक्शन को कॉल कर रहे थे तो कुछ भी पास नहीं कर रहे थे। देखो अमित मैंने फंक्शन बनाया था सबसे पहला प्लेन, ना ही मैं उसमें कुछ पास कर रहा था, ना ही मैं उसमें से कुछ रिटर्न करवा रहा था। रिटर्न वर्ड भी नहीं लिखा था मैंने, हेलो अमित लिखा था खाली। दूसरा है कि आप वैल्यू पास कर सकते हो और यहाँ बोल सकता हूँ रिटर्न्स नथिंग। एक तरीका तो ये हो गया, समझने वाली बात है ये, ऐसा कोई टॉपिक नहीं है। आप वैल्यू पास कर सकते हो, हो सकता है रिटर्न वर्ड ना लिखो, यहीं पे प्रिंट करा लो सी को, हो सकता है ना। आप वैल्यू को सिर्फ पास कराओ, वहां से रिटर्न ना कराओ। याद रखना, जब आप रिटर्न नहीं कराते, रिटर्न वर्ड यहां नहीं लिखते हो, तो एक चीज और याद रखना, ये मत लिखना, रिटर्न नहीं करवाओगे, नहीं तो एरर आएगी और आपको ही नहीं पता चलेगा एरर क्या आ रही है, आती है एरर। इसलिए याद रखना, जब आप रिटर्न करा रहे हो यहां से तो ही ये लिखना, और अगर आप रिटर्न नहीं करा रहे हो तो ये मत लिखना, ये याद रखो एक बात। हाँ, लेकिन अगर आप फ्लोट टाइप का डेटा रिटर्न करा रहे हो तो पी को फ्लोट टाइप का ही बनाना, जिस टाइप का डेटा रिटर्न करोगे रिसीव करने वाला भी तो उस टाइप का होना चाहिए। तो ये, ये भी बात आपको याद रखने जैसी है कि आपको इसको ध्यान में रखना पड़ेगा। अब उसके बाद एक चीज और है, तीसरा तरीका ये हो सकता है कि आप बोल सकते हो no value passing returns something, कुछ भी रिटर्न्स हो सकता है। पास नथिंग रिटर्न समथिंग मैं ऐसे भी बोल सकता हूँ, पा-, पास यहाँ पे बोल सकता हूँ pass something returns nothing, pass, nothing और रिटर्न समथिंग, और एक लास्ट क्या बचा अभी, नो वैल्यू हो गया, नो वैल्यू हो गया। अब बोल देता हूँ वैल्यू पासिंग रिटर्न समथिंग, ऐसा बोल सकता हूँ। मतलब चार तरीके होते हैं एक जनरल देखा जाए तो, रिटर्न समथिंग।
ना, ऐसे आप या तो वैल्यू पास करोगे लेकिन रिटर्न नहीं करोगे, आप वैल्यू पास करोगे लेकिन रिटर्न करोगे, आप वैल्यू पास करोगे लेकिन रिटर्न नहीं करोगे, ऐसे चार बार बन सकता है। वही चीज तो मैं बता रहा हूं आपसे। सबसे पहले क्या था, जिसमें पास भी नहीं कर रहे थे रिटर्न भी नहीं कर रहे थे, दोनों नहीं था। एक में पास कर रहे हो, एक में रिटर्न कर रहे हो, एक में पास नहीं कर रहे हो, एक में रिटर्न कर रहे हो, और एक में पास कर रहे हो रिटर्न भी कर रहे हो, चारों हो गए। ये चीज आपको समझनी है। तो एक ये बात है functions में। और एक बात बताता हूं, जब आप कोई मेमोरी बनाते हो ना, आप लिखते हो इंट एक्स, तो यहां पे क्या होता है पता है, एक एक्स नाम की मेमोरी बनती है और रैम क्या करता है, इस मेमोरी को एक एड्रेस दे देता है, जैसे दे दिया उसने 1000, कुछ भी दे सकता है, अभी क्या देगा मुझे नहीं पता, लेकिन कुछ भी दे सकता है। दिखा दूं, देखना है क्या एड्रेस, रुको दिखा देता हूं आपको रैम क्या एड्रेस देता है। मुझे एक्स का एड्रेस देखना है, रुको रुको पहले ही प्रिंट करा लेता हूं। यहाँ पे बैक स्लैश एन लिख दो लाइन बदलने के लिए, पहले प्रिंट करा लूं क्या एक्स का एड्रेस, तो लिखो printf परसेंट डी, इस परसेंट डी की जगह क्या दिखना चाहिए, एड्रेस ऑफ एक्स, एक्स का address, address of and percent operator use किया जाता है एड्रेस पता करने के लिए। काफी बड़ा होगा एड्रेस, शायद पैंसठ लाख कुछ तो होगा, हाँ चौसठ लाख बाईस हजार चालीस ये एड्रेस दिया हुआ है रैम ने। कुछ भी दे सकता है, अब उसकी मर्जी है, वो कुछ भी दे। अब उसके बाद कल जो क्वेश्चन पूछा गया था, मैंने बोला था इंट कितने बाइट का होता है, फोर बाइट का अगर ब्लॉक है तो उसमें कितना बड़ा नंबर रख सकते हो, टू रेस टू, आप मैंने बोला भी था कि फोर बाइट मतलब कितने बीट, थर्टी टू बीट, तो two raise to thirty two कर लो। अगर मैं यहां पे करता हूं, दिखाता हूं, टू रेस टू थर्टी टू अगर करता हूं तो ये रिजल्ट आता है, लेकिन जीरो से यहां तक है तो मैक्सिमम नंबर ये आप रख सकते हो। अब ये 96 नहीं है मैक्सिमम, क्यों? क्योंकि जीरो से शुरू करोगे तो 95 मैक्सिमम है, जीरो को भी काउंट करना पड़ेगा, तो 95 मैक्सिमम है। इसीलिए ये जो आंसर है इसका four two nine four nine six seven two nine five है इसका आंसर। मैंने बोला था सबसे बड़ा नंबर कौन सा रख सकते हो, तो जिसने सिर्फ इतना लिखा होगा four two nine four nine six, अभी बता दिया आप लोगों को, अब इसके पहले का ही रिजल्ट चेक करूंगा मैं, नाइन फाइव ये जिसका होगा।
वो सही है, बस इतना ही मुझे चाहिए जितना पूछा था। मैंने ये नहीं पूछा था इसकी रेंज क्या है, मैंने ये नहीं पूछा था कहाँ से शुरू होता है कहाँ खत्म होता है, मैंने सिर्फ इतना पूछा था कि वो नंबर कौन सा है। नंबर पूछा था, फिर से सुन लेना आप। विच बिग नंबर, मैंने कुछ तो ऐसे how big number we can store in it, ऐसा कुछ तो था, चेक कर लेना। हो गया, और ये भी यहाँ पे पूरा हो चुका है। अब मुझे यही बताना है आपको, एड्रेस देखना है वाई का भी और पी का भी, क्या? तो लिखो ना फिर परसेंट डी, फिर लिखो ना परसेंट डी, पॉइंटर पढ़ाना है अगले लेक्चर में, कल मैं पॉइंटर पढ़ाने वाला हूँ। वाई और कॉल बाय रेफरेंस को खत्म करूंगा, दोनों खत्म करेंगे कल, पॉइंटर भी और कॉल बाय रेफरेंस, ताकि पूरा function with call by reference खत्म हो जाए। तो कल का भी लेक्चर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको यूज बहुत कम किया जाता है, लेकिन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक ही इंपॉर्टेंट मुझे लगता है, आसान नहीं लगता इंपॉर्टेंट। जनरली कॉम्प्लिकेटेड ही दस टॉपिक मैं बोल दूं इंपॉर्टेंट दस कर लो, इजी वाले तो बीस हो जाएंगे फिर अपने आप ही, इसीलिए मेन वही है। अभी देखते हैं इसका क्या आता है एड्रेस प्रिंट। एक का फोर्टी फोर आया, एक का फोर्टी आया, एक का थर्टी सिक्स। हाँ, फोर बाइट का होता है ना इंट, तो इसने फोर एड्रेस ले ली है। किसने? आ, कौन है पहले? एक्स था क्या? फोर्टी फोर लिया होगा, फोर्टी थ्री लिया होगा, फोर्टी टू और फोर्टी वन। हाँ, इसके लिए तो इसको चालीस, थर्टी नाइन, थर्टी एट, थर्टी सेवन मिला होगा। हाँ, इसीलिए तो इसको थर्टी सिक्स, थर्टी, क्या है उसके बाद फाइव, थर्टी फोर, थर्टी थ्री, एक उसके बाद थर्टी वन किसको मिलेगा फिर? नहीं, थर्टी टू ना, थर्टी टू किसको मिलेगा? मान लेते हैं इसको मिला थर्टी टू, इसको मिला थर्टी ना, नहीं हाँ रुक जाओ, यहाँ पे लिखता हूँ परसेंट डी, परसेंट डी, हमें एड्रेस डी का भी चेक कर लेना है। मुझे एड्रेस देखना है ना, परसेंट सी नहीं लिखूंगा, एड्रेस नंबर्स के फॉर्म में आता है ना, तो इसलिए परसेंट डी ही लिखो। मैं उसके अंदर का कैरेक्टर थोड़ी प्रिंट कराना चाहता हूँ। Forty four, forty, thirty six, thirty five, एक का डिफरेंस है और ट्वेंटी एट। क्यों? क्योंकि क्या होता है कि कैर वन बाइट का होता है तो वो एक ही एड्रेस ले रहा है। कुछ समझो थोड़ा सा, ये उल्टा अगर जा रहा होगा, कैसे भी जा रहा होगा, आप ये कैलकुलेशन करोगे आपको सब समझ में आ जाएगा। वैसे कल इसके बारे में हमें बात करना है। टर्बो सी सॉफ्टवेयर भी यूज करूंगा कल मैं, ताकि आपको और अच्छे से उस सॉफ्टवेयर का भी नॉलेज दे दूं, इसमें और उसमें क्या डिफरेंस है। टर्बो सी और कोड ब्लॉक्स में डिफरेंस यही है कि आप चैटिंग व्हाट्सएप पे करो या टेलीग्राम पे, यही डिफरेंस है और कोई नहीं है।
कहीं भी करो। पुराने समय का कोई सॉफ्टवेयर है, प्रोग्राम भी वही लिखना है ना, अलग थोड़ी है। ठीक है, चलो फिर बाय सबको, ऑनलाइन वालों को भी बाय। मैंने कंपाइल किया था F9 दबा के, तब जाके रिजल्ट आया अभी।